Supreme court junior court assistant के सभी कैंडिडेट्स का मैं स्वागत करता हूं। जैसा मैंने आप सभी लोगों को बोला था कि 15 मार्च तक आपका रिजल्ट पब्लिश कर दिया जाएगा, सेम वही हुआ। 3 मार्च यानी कि कल आपका जो रिजल्ट है वो पब्लिश कर दिया गया है। आप सभी लोगों ने रिजल्ट चेक कर लिया होगा और जिन भी बच्चों ने अभी तक रिजल्ट चेक नहीं किया है वो supreme court के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं, रिक्रूटमेंट के ऊपर क्लिक करें और वहां से जाकर आप अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। जिन भी बच्चों का सिलेक्शन हो गया है उन सभी बच्चों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और जिन भी बच्चों का सिलेक्शन नहीं हो पाया है उनको मायूस होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि supreme court के अंदर एक और बड़ी भर्ती आने वाली है। सारी डिटेल्स नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करूंगा। फिलहाल इस वीडियो में जिन भी बच्चों का सिलेक्शन हुआ है उनकी आगे की क्या रणनीति होनी चाहिए उसके ऊपर हम बात करेंगे, टीयर टू की क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए उसके ऊपर बात करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट यहां पर वीडियो रहने वाली है, वीडियो को स्किप आप बिल्कुल मत करना। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहां पर बात करेंगे, बहुत सारे बच्चों के पास एप्लीकेशन नंबर नहीं है। अब वो सोच रहे हैं कि विदाउट एप्लीकेशन नंबर अब हमारा रिजल्ट चेक नहीं हो सकता, ऐसे में क्या कुछ किया जाए। तो फर्स्ट इश्यू आ रहा है कि हमारा जो फोन है या फोन नंबर है वो हमने चेंज कर लिया है, अब हम अपना एप्लीकेशन नंबर कहां से निकालें, हमने फॉर्म का प्रिंट आउट भी नहीं रखा था। तो ऐसे में एक आपके पास जो ऑल्टरनेट है वो यहां पर है ईमेल आईडी। ईमेल आईडी यहां पर ईमेल आईडी के अंदर आप जब जाएंगे तो ऊपर एक सर्च का ऑप्शन होता है एससीआई, वहां पर आप डालकर सर्च कर देना। जो भी supreme court की तरफ से आपके पास मेल आई होगी वो आपको पता लग जाएगी और उसके अंदर आपका एप्लीकेशन नंबर, आपका रोल नंबर, आपकी exam city, everything is available in that particular email ID. So आप ईमेल आईडी के ऊपर जाकर अपना जो एप्लीकेशन नंबर है वहां से आप पता कर सकते हैं। अगर ईमेल आईडी के ऊपर आपको नहीं मिलता है तो उसके बाद शायद आपके पास कोई भी ऑल्टरनेट नहीं है सर्च करने का, क्योंकि उसके अंदर कोई भी फॉरगेट वगैरह का ऑप्शन आपके पास नहीं आता है। फिर तो आप या तो कोई मेल डालिए या फिर कुछ और प्रोसेस अपना चेक कीजिए जहां पर एप्लीकेशन लिखा हो। तो जिन भी बच्चों के पास फोन नंबर नहीं है वो ईमेल आईडी के ऊपर जाकर अपनी जो एप्लीकेशन नंबर है वहां से ले सकते हैं। ठीक है, पहला डाउट क्लियर हो गया। दूसरा हम यहां पर बात करते हैं कट ऑफ को लेकर। बहुत सारे बच्चे हैं जिनको डाउट है कट ऑफ क्या कुछ गई है भाई, कट ऑफ कैसे हमें पता लगेगी। तो देखिए ये मेरे सामने यहां पर जो है एक किसी बच्चे ने मेरे पास भेजा था जिसके जीई, जी और जीके के अंदर 57 मार्क्स है। यहां पर अगर यहां पर मैं बात करता हूं आपकी कंप्यूटर में तो उसके यहां पर 11 नंबर है। अगर मैं मिस्टेक परसेंट की बात करता हूं तो 9.67, 35 का आप यहां पर 3% तक आप मिस्टेक कर सकते हैं। टाइपिंग स्पीड यहां पर 25.22 है और जीरो मार्क्स उसको यहां पर दिए गए हैं। अब यहां पर कट ऑफ का क्या सीन है, तो यहां पर आप देखिएगा पॉइंट नंबर यहां पर जो है फोर, इसको अपन रीड करेंगे। पॉइंट नंबर फोर यहां पर आपको क्या कहता है, cut off for written test या ऑब्जेक्टिव टेस्ट की कट ऑफ क्या रहेगी, मोर देन और equal to 50% normalise marks out of 100। मतलब कि जो आपके ये 100 नंबर है भाई, देखो ये 100 नंबर है ना, इसका 50% या उससे ज्यादा, मतलब कि 50 प्लस 50 या 50 प्लस नंबर आपको लेने क्या है, जरूरी है। सो ये जो बच्चा है ये यहाँ पर जो 100 नंबर वाला था उसके अंदर क्वालिफाई यहाँ पर कर गया है, ठीक है, समझ में आ गई। तो मतलब कि आपने कट ऑफ को क्या कर लिया है, क्लियर यहाँ पर कर लिया है। सेकंड क्या कह रहा है कि जो आपका कंप्यूटर नॉलेज थी यहाँ पर उसके अंदर 13 मार्क्स आपको लेने जरूरी हैं। सो यहाँ पर इसके नंबर कितने आए हैं, 11 नंबर। सो अगर ये 13 नंबर या 13 से ज्यादा ले लेता तो यहाँ पर क्वालिफाई कर जाता। 11 नंबर की वजह से इसने क्या हुआ, ये यहाँ पर फेल हो गया है। सो जिन भी कैंडिडेट के अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल 25 में से 14 नंबर यहाँ पर आ रहे हैं, सो वो यहाँ पर क्या कर रहे हैं, क्वालिफाई कर रहे हैं, मतलब कट ऑफ को क्लियर कर रहे हैं। लेकिन इसके यहाँ पर कम है तो ये क्या हो गया है, यहाँ पर जो कट ऑफ है उसको क्लियर यहाँ पर नहीं कर रहा है, ठीक है। चलिए अब तीसरा, इसके बाद फिफ्थ पॉइंट क्या कह रहा है कि यहाँ पर 35 वर्ड पर मिनट आपसे मांगे गए थे, अब 35 वर्ड आप लिख नहीं पाए। सो ऐसे में अगर आप 35 वर्ड नहीं लिख पाए हैं तो यहाँ पर इसने कितने लिखे हैं, 25 वर्ड पर मिनट आफ्टर 9.67 जो 3% का जो एरर है वो करने के हटाने के बाद। सो यहाँ पर आप क्वालिफाई नहीं करते हैं, इस वजह से जो मार्क्स है वो यहाँ पर आपको कितने दिए गए हैं, जीरो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर 25 की जगह मैं कहता हूं कि वो 45 वर्ड पर मिनट लिखता है, सो 50 में से आपको यहाँ पर मार्क्स दिए जाते कि भाई आपके 40 नंबर आए हैं, गलतियां कितनी आपने कम की हो सारी चीज देखकर 30 नंबर आए हैं। बट मेन चीज क्या है कि यहां पर अगर आपके 35 से ज्यादा हैं तो you are qualified, qualified, फिर मार्क्स में आपकी कोई दिक्कत नहीं है, फिर जो आप है वो यहां पर आप क्या कर रहे हो, क्वालिफाई यहां पर कर रहे हो, ठीक है। So not qualified for descriptive test, मतलब कि आप डिस्क्रिप्टिव जो टेस्ट है उसको यहां पर क्या नहीं कर रहे हो, क्वालिफाई आप यहां पर नहीं कर रहे हो, ठीक है। चीज समझ में आ गई है। अगर आपको इसमें 50% से ज्यादा लेना है, इसमें 13 नंबर से ज्यादा लेना है और यहां पर आपको 35 वर्ड पर मिनट से ज्यादा लिखना है, अगर आप ये सारी चीजें कर रहे हैं तो यहां पर लिखा होगा क्वालिफाइड फॉर डिस्क्रिप्टिव टेस्ट यहां पर, ठीक है। समझ में आ गई आपको। ये है आपकी कट ऑफ सिंपल जो यहां पर दी हुई है। 50% से ज्यादा आपको जीके जीए, जीए एंड जीके के अंदर, कंप्यूटर में 13 से ज्यादा और इसमें 35 वर्ड से ज्यादा लिखना है। अगर आपने किया है सो आप यहां पर क्या कर रहे हैं, क्वालिफाई कर रहे हैं। समझ में आ गया कट ऑफ का भी। चलिए आगे बात करते हैं डिस्क्रिप्टिव पेपर जो है उसके बारे में यहां पर, ठीक है, कि जो डिस्क्रिप्टिव आपका पेपर होगा वो ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। बहुत सारे बच्चों के सवाल हैं। सो जो आपका पेपर होगा भाई वो यहाँ पर ऑफलाइन मोड के अंदर होगा, पेन और पेपर के ऊपर आपका जो है वो होगा, क्योंकि जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है, जो टीयर टू का पेपर होता है, वो ऑलवेज किसका होता है, पेपर एंड पेन के ऊपर होता है। सो आपको लिखने की प्रैक्टिस जो है वो यहाँ पर बहुत शानदार होनी चाहिए, ठीक है। ये डाउट भी क्लियर हो गया कि पेन और पेपर के ऊपर ही आपका जो है वो एग्जाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा और ऑफलाइन आपका जो है वो एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं टीयर टू कब होगा, तैयारी कैसे करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है। सो जो टीयर टू है वो विद इन थर्टी डेज के अंदर, विद इन थर्टी डेज के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका जो एग्जाम है उससे रिलेटेड कोई ना कोई आपके पास डिटेल आ जाएंगी। सो मार्च एंड तक, मार्च एंड तक आपको पता लग जाएगा टीयर टू के बारे में कि अब जो टाइम है वो आपके पास बहुत कम है। सो आप अपनी तैयारी है जो वो रखनी है। अब बात आती है तैयारी कैसे करें। अब देखिएगा, पूरे यूट्यूब पे आप घूम के आ जाओ, आपको डिस्क्रिप्टिव जो पेपर है ना उसकी तैयारी supreme court की कोई भी करवाता हुआ नहीं मिलेगा, लेकिन हम आपको तैयारी करवा रहे हैं। ऑलरेडी हमने स्टार्ट भी करवा दिए, तीन क्लास तीन क्लास ऑलरेडी हो चुकी है आपकी टीयर टू के डिस्क्रिप्टिव पेपर की, क्योंकि मुझे पता था कि आपका जो एग्जाम है वो आने वाला है, सॉरी रिजल्ट जो है वो आने वाला है, और इसी वजह से एडवांस में मैंने आपको जो आपकी तैयारी है ना वो स्टार्ट करवा दी थी, क्योंकि मुझे आइडिया था कि पंद्रह तारीख से पहले पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा। और बच्चे जो हमसे जुड़े हुए हैं वो तैयारी कर भी रहे हैं, साथ में मैं जो आपको होमवर्क देता हूं ताकि आप अच्छे से यहां पर कर सके, वो हमारे fun learn by Anuj Telegram पर बच्चे लिखकर भी भेज रहे हैं। अब टीयर टू के अंदर क्या होगा, एक चीज और आपको यहां पर समझनी होगी, टीयर वन आपने यहां पर क्वालिफाई कर लिया, that's it, ठीक है। अब जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा ये प्लस इंटरव्यू, ये दोनों यहां पर मिलाकर आपकी मेरिट बनाएंगे। और जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा ना वो हलवा नहीं है। आप खुद अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे आपको लिखना है। अगर आपको वो पेपर दे दिया जाए तो आप पेन नहीं चला पाओगे, और अगर आप लिख कर आओगे ना सौ नंबर में से तीस नंबर का आपका पैसेज आएगा, तीस नंबर की प्रेसी राइटिंग आएगी। बहुत सारे बच्चों को तो यह भी नहीं पता है कि प्रेसी राइटिंग आखिर में होती क्या है, ठीक है। सो तीसरा चालीस नंबर का यहां पर ऐसे आपके पास आने वाला है। और इनके अंदर जितने भी जिन्होंने भी टीयर वन जो रीजनिंग मैथ्स वगैरह को निकाल लिया, टाइपिंग करके निकाल लिया, अब जो असली उनके पास चैलेंज आएगा वो आएगा डिस्क्रिप्टिव पेपर का। उसके अंदर आप देखोगे कि दो सौ प्लस जो पोस्ट आपके पास है उनके अंदर सारे बच्चे कैसे बाहर होते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसलिए बाहर हो जाएंगे क्योंकि उन्होंने ना प्रैक्टिस की, ना उन्होंने क्लास को अटेंड किया, और वहां पर जब उनके नंबर आते हैं तो चालीस नंबर, बीस नंबर, पच्चीस नंबर, इस तरह से मार्क्स आते हैं, वो क्वालिफाई नहीं कर पाते वहां पर, ठीक है। सो अगर आपको अच्छे से तैयारी करनी है तो तैयारी हम आपको करवा रहे हैं, डेली क्लास हो रही है। पहले तो आप जाकर तीन क्लास, जितनी भी तीन क्लास करवाई है आज आप सारी जाके वो क्लास देख लेना। कल हम अपनी फोर्थ क्लास लेके आएंगे, जिससे कि जितने भी बच्चे क्वालिफाई हुए हैं वो हमारे साथ मिलकर आगे क्लास में जा सकते हैं, आगे हमारे साथ तैयारी को जारी रख सकते हैं, ठीक है। सो फिलहाल के लिए तो बस यही कुछ डिटेल्स थी आपकी। जो भी टीयर टू है वो विद इन थर्टी डेज के अंदर आपको पता लग जाएगा सारी डिटेल्स, और बहुत जल्द आपका टीयर टू कंडक्ट भी करवा दिया जाएगा। टाइम बहुत कम है, रेगुलर जुड़ के हमारे साथ आप तैयारी कीजिए, आपको जो होमवर्क दिया जाता है वो सारा कीजिए, उनको आप चेक करवाइए जिससे कि पता लग सके आपकी गलतियां क्या हैं, और सौ में से आप सिक्सटी प्लस का स्कोर यहां पर करें जिससे कि आपका नंबर यहां पर आ सके, क्योंकि वैकेंसी बहुत ज्यादा कम है। और जो बच्चे सीरियसली तैयार कर रहे हैं, कल एक लड़की है जिन्होंने, मैं उनका नाम मेरे ध्यान से निकल गया, टेलीग्राम पर उन्होंने हमें भेजे अपने सवाल लिखकर, इतना सही उन्होंने लिखा है, हमने उनको चेक किया। सो आप भी उनसे इंस्पायर होकर हमें भेजिए, आप उनमें देखिए। हालांकि अगर वो गलती भी करती वो लड़की, तब भी उसने भेजा आगे से ओपन होकर कि आप चेक कीजिए, आप मुझे इंप्रूव कीजिए, आप मुझे ठीक कीजिए, क्योंकि she really want to get selected in for supreme court junior court assistant आपका, ठीक है, पोस्ट के लिए वो सीरियसली सिलेक्ट होना चाहती है, इसलिए वो हमें भेज रही है। सो आप भी ऐसे ही एक अपने अंदर रखिए कि भाई मुझे सिलेक्ट होना है, मुझे और कुछ नहीं करना, मुझे जॉब लेनी है इस बार। सो आप जुड़ जाइए, कल से हमारी फोर्थ क्लास होगी, आज क्लास आपके लिए नहीं आएगी क्योंकि आज आप वो पिछली क्लास देख लीजिए, कल से हम अपनी नई क्लास को स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। सो फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, stay tuned. Video को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।